कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में दो बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। सो, पंजाब नेशनल बैंक का चार्ट यहाँ पर देख रहा हूँ तो स्ट्रेंथ है नहीं चार्ट के ऊपर। 47 से लगातार ये स्टॉक गिरावट हमें दिखा रहा है डेली टाइम फ्रेम पे। और मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट का मैं स्ट्रक्चर देखता हूँ तो जो कोविड के टाइम पे इसने ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का लो बनाया था, वहाँ से ये स्टॉक्स ऊपर तो गया है, लेकिन जिस तरह से पूरे बैंकिंग प्राइवेट बैंक जिस तरह से रिकवरी दिखा रहे हैं उस हिसाब से इस स्टॉक के अंदर हमें रिकवरी देखने को नहीं मिला हुआ है। ठीक है, अब मैं इसका वीकली टाइम फ्रेम का भी चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूं तो एक रिस्क यहां पर किसी को भी लेना हो तो ज़रूर से ले सकते हैं। और यहाँ पर एक एलओसी लक्ष्मण रेखा जो दिखाई दे रही है वो है थर्टी फाइव रुपीज़ की लक्ष्मण रेखा दिखाई दे रही है। सो, मैं आपको क्या सजेशन दे रहा हूँ, जो करंट मार्केट प्राइस 37 रुपीज़ के आसपास जो ट्रेड हो रहा है Punjab national bank, so 37 rupees से लेके 36 रुपीज़ के बीच में किसी को भी 100% क्वांटिटी के अंदर काम करना हो तो पंजाब नेशनल बैंक के अंदर आप 100% क्वांटिटी के साथ काम कर सकते हो। बट आपको क्लोजिंग बेसिस के ऊपर एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा, वो है थर्टी फाइव रुपीज़ का। सो पंजाब नेशनल बैंक में किसी को भी काम करना हो 100% क्वांटिटी के साथ यहाँ पर एक रिस्क बनता है, यहाँ पर किसी को भी काम करना हो जरूर से काम कर सकते हो। जैसे ही स्टॉक थर्टी एट रुपीज़ के ऊपर सस्टेन करना चालू करता है, हमें इमीडिएट लेवल 40-41 रुपीज़ के आसपास के दिखाई दे सकते हैं। और जैसे ही 41.50 के ऊपर स्टॉक सस्टेन करना चालू करता है तो हमें 46 रुपीज़ तक भी स्टॉक्स जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की अगर मैं बात करता हूं तो फैंटास्टिक रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो बना हुआ है पंजाब नेशनल बैंक में।
सो 100% क्वांटिटी के साथ किसी को भी काम करना हो इस स्टॉक के अंदर तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो, ज़रूर से बेनिफिट होगा दोस्तों आपको।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।